Hello friends, welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी वेब स्टोरीज़ कैसे बनाते हैं। नॉर्मली आपको अपनी वेब वेबसाइट पे वेब स्टोरीज़ लगानी है तो आप कैसे उसे बनाएंगे और कैसे लगाएंगे, आज मैं आपको बता रही हूँ। तो आप जैसे कि स्क्रीन पे देख रहे हैं कि मैंने पहले से कुछ वेब स्टोरीज़ बना रखी, तो मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे कि ऐसे होती है वेब स्टोरीज़, जिसे मैंने ये डेवलपर टूल्स पे बना रखी हैं, एनिमेशंस लगा रखी हैं, शेप्स यूज़ कर रखी है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले हमें अपने वर्डप्रेस पैनल पे जाना है और उसमें स्टोरीज़ पे जाके क्रिएट न्यू स्टोरी पे जाना है। सबसे पहले क्रिएट न्यू स्टोरीज़ पे जाने के बाद आपको उसमें कुछ इमेजेस चाहिए होंगी और उनमें कुछ टेक्स्ट भी आप अपलोड लिखेंगे। तो मैंने पहले से यहाँ पे, जैसे मैं अब बनाने वाली हूँ web story Android app development languages in 2023, तो पहले से मैंने कुछ रिसर्च करके रखा हुआ है कि मेरे को किस पे क्या क्या लिखना है और उसकी इमेजेस ले रखी। तो आप भी ऐसे करके इमेजेस ढूंढ सकते हैं। तो जैसे कि फिर उसके बाद आपको जाना है डॉक, पहले सबसे पहले आप अपना टाइटल, जो भी आपका टाइटल है उसको यहाँ पे डाल डालेंगे। ऐड टाइटल का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे स्क्रीन पे, उस पे। उसके बाद आप जाएंगे यहाँ पे डॉक्यूमेंट में पोस्टर इमेजेस पे, पोस्टर इमेजेस पे अपलोड फाइल पे करेंगे। तो मैंने एक बना के रखी है पहले से ही। और आप ध्यान रखें कि इमेजेस के ऑल टेक्स्ट लिखना ज़रूरी है एसईओ के लिए। सेलेक्ट एज पोस्टर इमेज किया, उसके बाद ये क्रॉप करके इसे वहाँ पे अपलोड कर दी हूँ। तो अभी हमारी इमेज अपलोड होने, क्रॉप होने में थोड़ा टाइम लगा रही है। इसको फिर इस इमेज को हम अपनी पोस्टर इमेज जो सबसे पहले वेब स्टोरी पे आती है वो वहाँ पे ये दिखेगी उसमें। तो हमारी पोस्टर इमेज लग गई है, ठीक है। आप फिर इसमें अपनी स्टोरी का डिस्क्रिप्शन बता सकते हैं कि आपको अपनी स्टोरी के डिस्क्रिप्शन में डालना क्या है। तो अभी फ़िलहाल डिस्क्रिप्शन में मैं ये डाल देती हूँ, Android app development languages in 2023, ठीक है। और उसके बाद इसमें कैटेगरीज, हाँ, इसमें आप कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं। अगर आपको अब मेरी कैटेगरी है जैसे ऐप डेवलपमेंट से रिलेटिव एंड्रॉयड ऐप, तो यहाँ पे कोई है नहीं मेरे पास पहले से, तो मैं एक न्यू कैटेगरी ऐड कर लूँगी, एंड्रॉयड ऐप। एक कैटेगरी ऐड हो गई। अब देखिए एंड्रॉयड ऐप पे टिक लग गया। अब आपको उसमें टैग्स लगाने हैं, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, जो भी आपका टाइटल है उसे क्लिक करेंगे और गूगल पे सर्च करेंगे इससे रिलेटेड टैग्स। तो टैग्स के लिए मैंने यहाँ पे K W finder tools use कर रखा है, जिस जो भी यहाँ पे आपको फर्स्ट फाइव दिखे उसको जाके आप कॉपी करके वहाँ पे टैग्स ऐसे लगा सकते हैं आप, जैसे कि mobile app development languages, best languages for Android app development, app development languages in 2023। तो मैं एक एक करके सारे कॉपी करके वहाँ पे लगा देती हूँ ये सब। आपको भी ऐसे ही करके अपने उसमें लगाने हैं। ये क्रोम एक्सटेंशन है, आप इसे अपने उसमें क्रोम में ऐड करके कर सकते हैं, फिर ये आपको सजेशन देना शुरू कर देगा। आप इसमें कोई भी पाँच लगा सकते हैं, फाइव टू सिक्स टैग्स लगाने होते हैं वेब स्टोरीज़ में, तो आप लगा सकते हैं इसकी हेल्प से। तो ये टैग मैंने लगा दिए हैं इसमें, और इस इसमें हमने पोस्टर इमेजेस सबसे पहले लगानी होती है, इसको स्टोरी का डिस्क्रिप्शन, कैटेगरीज, टैग्स। फिर उसके बाद हम चलते हैं अपनी ऐड इमेजेस, जो भी हमें इमेजेस यहाँ पे ऐड करनी है। तो पहले मैं ये वाली इमेज ऐड कर लेती हूँ।
थोड़ा इसमें अपने हिसाब से एडजस्ट भी करना पड़ता है। तो ये जावा है तो उसके बारे में लिखने के लिए मैं नीचे यहाँ पे शेप्स पे गई और मेरे को किस टाइप की शेप चाहिए, फिर यहाँ पे मैंने करा। इसका हम कलर भी चूज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पे कलर पिकर आ रहा है, इसे मेरे को मैंने इसमें ब्लैक चूज़ करा। तो मैं इसमें जो भी मैंने लिखा है, हम इसमें टाइटल टेक्स्ट में जाएंगे और टाइटल टू सेलेक्ट करा। तो जैसे अब मैंने इसमें क्या कहते हैं वो कर लिया है टाइटल। आप इसका कलर वाइट रखेंगे क्योंकि ब्लैक पे वाइट दिखेगा। और जो मैंने यहाँ पे टेक्स्ट लिखा है आप उसे, मैं उसे कॉपी कर लूँगी और उसे कॉपी करके इस पे पेस्ट कर दूँगी। अब आपका ये टेक्स्ट बहुत बड़ा है तो आप इसका साइज़ कम कर सकते हैं अपने हिसाब से, जिससे कि इसमें ये फिट हो सके। जिसके अब ये हो गया है तो मेरा ये फर्स्ट पेज रेडी हो गया है। इसके बाद अब मुझे आगे का पेज करना है तो मैं न्यू पेज पे करूँगी। फिर इस पे मैं जाके फिर से इंसर्ट करूँगी जो कि मैंने पहले से यहाँ पे डाल के रखी हुई हैं। जैसे हम नेक्स्ट मेरा सी एस एस है। आप फर्स्ट पेज पे एनिमेशन नहीं लगा सकते, बाकी पेजेस पे आप एनिमेशन भी लगा सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है ऐड एनिमेशन का, इसमें आप जाके एनिमेशन लगा सकते हैं। जैसे मैंने ये ड्रॉप लगा दी तो ये मेरी एनिमेशन लग गई।
जैसे अब मैंने फ़र्स्ट पेज पे किया था, अब मैं बाकी सारे पेजेस पे वैसे ही कंटिन्यू करूँगी। अगेन फिर मैं कलर चूज़ करूँगी। और जब ऐसे करके आपको minimum five to seven pages बनाने होते हैं और जब आप ऐसे फाइव टू सेवन पेजेस बनाते हैं तो आप सब चीज़ें करने के बाद इसे पब्लिश कर सकते हैं और ये आपकी वेबसाइट पे ऑटोमेटिकली जो है वेब स्टोरी ऐड हो जाएगी। Thank you. आज की इस वीडियो में इतना ही।